Hello students, welcome to the channel of Vedant Classes. So अभी हम बात करेंगे chapter nine heredity and evolution की, किसमें से कितना पोर्शन आपको प्रिपेयर करना है और कितना नहीं करना। तो सबसे पहले इंट्रोडक्टरी पार्ट है, ये पैराग्राफ आप लर्न कर लीजिए। फिर उसके बाद accumulation of variation during reproduction, तो ये टॉपिक आपको प्रिपेयर नहीं करना, ठीक है, ये टॉपिक आपको प्रिपेयर नहीं करना है। फिर उसके बाद आता है टॉपिक 9.2 HEREDITY। तो HEREDITY का पूरा टॉपिक आपको प्रिपेयर कर लेना है अच्छे से। इसके अंदर के इनहेरिटेंस के रूल और मेंडल्स कंट्रीब्यूशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से प्रिपेयर करनी है। इसके बेस काफ़ी अच्छे सवाल बनते हैं, तो वो सारे सवाल आपको आने चाहिए। उसके बाद टॉपिक है 9.2.3, ठीक है, तो ये सारे के सारे टॉपिक्स आपको प्रिपेयर करने हैं। फिर उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम्स में आया है, सेक्स डिटर्मिनेशन, तो ये सवाल आपको प्रिपेयर कर लेना है अच्छे से। फिर उसके बाद आता है टॉपिक EVOLUTION। तो EVOLUTION के अंदर जो भी सारी कहानी दी है बीटल्स की, और ये काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग कहानी है, तो ये सारी स्टोरीज आपको प्रिपेयर कर लेनी है, तो यहाँ पे दी है। फिर एक्वायर्ड और इनहेरिटेड ट्रेट, ये भी सवाल काफ़ी बार बोर्ड एग्जाम्स में पूछा गया है। फिर यहाँ पे ओरिजिन ऑफ लाइफ का एक टॉपिक है, वो भी तैयार कर लेना, उसमें बताया कि लाइफ कैसे ओरिजिन हुई है। स्पीसिएशन एक टॉपिक हटा दिया है, इंटरेस्टिंग टॉपिक था बट ये हटा दिया है, अच्छा है, ठीक है, कहानी थी इसमें भी, तो ये टॉपिक आपको नहीं करना स्पीसिएशन वाला। फिर EVOLUTION एंड क्लासिफिकेशन, ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा इस साल, ये टॉपिक आप प्रिपेयर कर लेना अच्छे से, ठीक है। चलिए फिर आगे देखते हैं। इसके अंदर ट्रेसिंग इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, जिसमें होमोलोगस ऑर्गन्स और एनालॉगस ऑर्गन्स की बात की है, जो लास्ट ईयर ही पूछा था बोर्ड एग्जाम्स में। फिर उसके बाद आता है टॉपिक फॉसिल्स का, तो ये भी टॉपिक प्रिपेयर करना है। और उसके अंदर एक और टॉपिक है EVOLUTION बाय स्टेजेस, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, जिसके अंदर कैबेज की जो बात है, कहानी है, वो है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ये वाला टॉपिक पूरा काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हर साल इसमें से एक सवाल आता ही है। फिर evolution should not be equated with progress, तो ये टॉपिक हटा दो, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, ये बोर्ड इसमें से कुछ भी सवाल नहीं पूछने वाले, तो ये टॉपिक हटा दो। अच्छा, तो हमने यहाँ पे ख़त्म कर दिया चैप्टर 9 को भी, और मैंने बताया कि कितना पोर्शन चैप्टर 9 में से करना है और कितना नहीं करना है। So thank you so much.